जाहिंद बंदे मातरम प्यारे सातियों आ चुके हैं एक और जब्रदस्त नहीं भरती के साथ कौन सी भरती है दोस्तों आपके लिए यह सातियों ECHS में भरती निकली है जिसमें आपको बता दूँ वायू सेना इस्टेशन में भरती निकली है पूरी की पूरी जानकारी हम आपको देंगे ECHS की ही भरती है दोस्तों इसमें आपको कौन-कौन से पद देखने को मिलेंगे चपरासी है जी एनेम नर्स वाला है ठीक के उपर ही सारी की सारी चीज़े किलियर कर दूँगा एक भी डाउट आपका नहीं रहेगा एज वगेरा बहुत कुछ इसमें छूट है 18 से 53 साल के कंडिडेट फोरम भर सकते हैं योग जिता केवल 5 वी पास और 8 वी पास है बिना परिक्स्या की सीधी भरती होने वाली है प मसकार साथियों मैं राजेस गूजर स्वागत करता हूँ आप सभी प्यारे साथियों का ओम वी रोजगार के यूटूब चैनल में आउजी फटाफट से इसका जो नोटिफिकेशन आया है उसको भी हम देख लेते हैं पूरी जानकारी को समझ लेते हैं ठीक है साब देखो यह है वायुसेना इस्टेशन ECHS सेल भरती 2024 जिसमें हाउसकीपर चपरासी ड्राइवर नर्सिंग इन पदों पर भरती है एज 18 से तरेपन है पहले ही किलियर कर देता हूँ योगिता पांचवी पास और आठवी पास है फोरम फीस कुछ भी नहीं लगेगी क्यूंकि साथिय यह ओफलाइन फोरम है कैसा है साब ओफलाइन फोरम है जो आपको डाक दुआरा भेजना है ठीक है जी डाक दुआरा आपको फोरम भेजना है वेतन भी बताएंगे चैन कैसे होगा इंटर्यू के आधार पर आपका चैन होने वाला है महिला पुरू सभीस में आवेदन कर सक लास्ट डेट भी आपको बताएंगे सारी चीज़े किलियर करेंगे फिर भी आप केमरे में कोई डाउट हो कोई संका संकोच हो तो आप कमेंट कर दीजेगा हम आपका जवाब जरूर देंगे ठीक है साब आजवाब इसका उफिचल जो नोटिस है उसको भी हम देख लेते हैं एक बार किलियर कर लेते हैं सारी चीज़े भी ये देखो साब इसका उफिचल नोटिपिकेशन देख लेते हैं ताकि अपने को सारी चीज़े इसमें किलियर हो सकें खुल जा भाई खुल जा खुल रहा है खुल रहा है खुल रहा है ये लो साब ये तुम्हारा नोटिपिक इन्चार्ज ECHS सेल सेवन बी आरडी एयर फोर्स स्टेशन तुगलकाबाद लाश्ट डेट जो है सातियों यह आपकी आठ सितंबर है यानि की आठ सितंबर तक ही आप इसमें फोरम भेज सकते हो ओफलाइन तरीके से डाक दुआ रहा ठीक है सब बिलकुल वायू सेना इस्टे अबर आपने कर रखा है तो इसमें आवेदन कर सकते हैं महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं ओफलाइन आवेदन हैं आवेदन सुल्क 0 रुपए है यानि की फोरम फीस नहीं लगेगी फिर भी आप डाग दुआरा स्पीड पोस्ट वगरा करवाते हो तो 40-50 समारे वो जरूर लगेंगे योगिता वगेरा आठवी दसवी पास जो भी है उस देख लेते हैं हाउस कीपर का एक पद है 18-53 साल एज तो सभी की 18-53 साल ही है भई सारे पदों की इसमें पढ़ने लिख लें का ग्यान होना चाहिए यानि कि हाउस कीपर में पांच वी पास म पहले लगाया जाता है तो अगर आप नए बंदे हैं नए कंडिडेट हैं और आप इसमें फोरम भर रहे हैं तो कम से कम आपको एक्सपीरियंस जरूरी है जाती हूँ यानि कि किसी भी काम का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए उसका अनुभाव परमान पत्र आपको लेते हैं और वो भी तब लेते हैं जब एक्स सर्विसमें ना भरे तो फोरम अगर कोई एक्स सर्विसमें फोरम भर रहा है तो उसी को लगा लेते हैं ठीके साब ये पहले ही किलियर कर दूँ चपरासी का एक पद है 16,800 वेतन है आठवी पास योगता है ड्राइवर का एक आर्मर्ड फोर्स को वरियता दी जाएगी यानि कि कोई भी एक्स सर्विसमें अगर फोरम भर देता है जी एनेंबाला तो वो ही लगेगा बैस में तो ठीक है साब आयू की गणना अंतिम्तिति के अनुसार यानि 8 सितंबर को आयू की गणना होगी 18-53 साल के होने चाहिए औ और लास्ट डेट 8 सितंबर 2014 से फोरम कहां भेजना है तो फोरम भेजने के लिए ये देरक्खा इन्होंने address इस address पर आपको क्या भेजना है फोरम को भेजना है फोरम के साथ सभी डोकोमेंट्स हों की फोटो कोपी और फोटो कोपी के उपर सेल पटेस्टेड खुद के अस्ताक्चर करके और डाक द्वारा इस पते पर भेज देना होगा फोरम कहा मिलेगा फोरम आपको ओमवीर रोजगार के टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा और यह जो नोटिपिकेशन है यह भी टेलीगिराम पर मिल जाएगा और वाट्साप चेलेगर पर भी डाल दिया गया है तो आप सभी साती हों भी रोजगार के टेलेगराम को भी जोईन करें और वाट्साप चेलेगर को भी फॉलो कर लें वहीं पर जो भी भरतियां आती है उनकी सबकी notification वहीं पर डाली जाती है इसका forum भी आपको मिल जाएगा और अगर आप इमित्र से भी लेना चाहें तो इमित्र से भी इसका format आपको मिल जाएगा सातियों उसको भर करके photo part चिपका करके सभी documents हों की photo copy लगानी है देखो आधार card pen card जो भी है आठवी दसवी जो भी मारक सीट है पांचवी medical जो जी एनेम की है उसको counseling registration होना चाहिए ठीक है जी अच्छा पीपियो डिस्चार्ज बुक पहचान पत्तर ID जो एक्स सर्विसमेन फोरम भरेगा तो उसका proof उसको देना पड़ेगा अनुबव परमान पत्तर है तो वो भी आप इसमें लगा सकते हैं अब बात करेंगे साब इसका interview कब होगा तो देखो भई आवेदक साक्षातकार हेतु दिनाक 18 सितंबर 2024 को यहाँ पर यह 2023 लिखा गया है न मिस्प्रिंट है 2024 को आप देखो मैं interview की बता दू आपको date 18 सितंबर 2024 को क्या रहेगा साब interview रहेगा साब interview रहेगा तो interview में आपको भाग लेना होगा 18 सितंबर 2024 को ठीक है साब last day 8 सितंबर है फोरम भरने की यह है पूरी की पूरी जानकारी interview में जाते समय आपको original दस्तावेज भी लेकर के जाने है और photocopy भी लेकर के जानी है ठीक है साब I hope आप अच्छे से समझ ग ठीक है जी आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना चैनल पर पहली बार आए हैं तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्यूंकि देश में जितनी भी भरतिया निकलती हैं तमाम भरतियों की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और एकदम आसान और सरल भासा में समपूर जानकारी के साथ आपको समझाते रहते हैं जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलूंगा एक और जबरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए सभी प्यारे साथियो को जै हिंद जै भारत